हेलो गाइस, कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करता हूँ आप सभी अच्छे होंगे। जी हाँ, hbse board 10वीं 12वीं बोर्ड एग्जाम, जी हाँ, 10वीं का जो हिंदी का पेपर है यही से छपने वाला है। जी हाँ, जो इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है वो भी बताऊंगा, कैसे कुछ लेने हैं आपको और कैसे कुछ करना है पेपर, पूरा पैटर्न बताऊंगा, तो आप वीडियो पूरा ज़रूर देखिए। जी हाँ, यही से पेपर छपेगा। मैं जो बताने वाला हूँ इम्पोर्टेंट बातें, पूरी वीडियो ज़रूर देखेगा, आप इन बातों को ज़रूर सुनिएगा, आपके लिए बहुत ज़्यादा फ़ायदा होगा आपको। और अगर आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। और अगर आप 10वीं 12वीं में हो और इम्पोर्टेंट क्वेश्चन की जो है पीडीएफ लेना चाहते हो, जी हाँ, बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट क्वेश्चन की पीडीएफ बनाई है, हमारे टीचर्स ने बनाई है, हमने कुछ नहीं किया है, हम तो ओनली देने का काम कर रहे हैं। जो भी पेपर में क्वेश्चन आते हैं उन्हीं की पीडीएफ है। जी हाँ, ओनली 30 रुपये प्राइस है। अभी तक 20 से ज़्यादा भाइयों ने जो है पीडीएफ ले ली है। अगर आप भी लेना चाहते हो ले सकते हैं, आगे प्राइस बढ़ने वाला है, मैं आपको पहले ही बता रहा हूँ। आपको बता दूँ कि 10वीं की जो पीडीएफ है हिंदी इंग्लिश की तो है ही, और जो मैथ की है दोनों इंग्लिश मीडियम और हिंदी मीडियम में है, और साइंस की हिंदी मीडियम में अभी अभी अवेलेबल है। अगर आप लेना चाहते हो तो व्हाट्सएप पर कांटेक्ट कर सकते हो, नंबर आप यहाँ से देख सकते हो। जो भी ये सोच रहा है कि एक हफ्ते में पढ़कर मैं पास हो जाऊंगा, ऐसा कुछ नहीं है। रिपोर्ट बहुत ज़्यादा हार्ड पेपर आएगा इस बार, मैं पहले बता रहा हूँ। आप जो है पीडीएफ ज़रूर लीजिए, लाभ ज़रूर लीजिए, 30 रुपये में कुछ नहीं होता है। बाकी अब हम बात करते हैं हिंदी का पेपर कैसा कुछ आने वाला है। तो गाइज हम बात करते हैं कैसा पेपर छपने वाला है। तो यहाँ से आप देख सकते हैं ये प्रैक्टिस पेपर सैम्पल पेपर है आपका, इसी प्रकार का पेपर आने वाला है। 10वीं क्लास का हिंदी का पेपर है ये 80 नंबर का पेपर आएगा और 4 कोड आने वाले, 3 घंटे का टाइम मिलेगा। यहाँ से आप पहले ही देख सकते हो, यहाँ पर देख सकते हो 3 घंटे का टाइम है। अब हम नीचे चलते हैं, यह कितने नंबर की ग्रामर आने वाली है। यहाँ से आप देख सकते हैं जो ग्रामर है ये 15 नंबर के आने वाले हैं। जी हाँ, जो इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है ग्रामर के साथ ही है। जो इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है वो मैंने प्रोवाइड करवा दिए हैं, जिसका प्राइस जो है 30 रुपये है। अगर आप लेना चाहते हो तो मेरे से कांटेक्ट कर सकते हो। जो नंबर है वो मैं आपको बता देता हूँ, पिचानवे अट्ठासी सोलह बासठ चौंसठ, ये मेरा नंबर है। व्हाट्सएप पर आप मैसेज करके जो पीडीएफ है वो आप ले सकते हैं। ओनली 30 रुपये प्राइस है, इससे कम में कोई नहीं देता यार।
उसके आप देख सकते हैं तीसरा क्वेश्चन पाँच नंबर का निबंध लिखना है तीन सौ वर्ड्स में। जी हाँ, जो भी आपको कुछ भी आता है, इससे रिलेटेड कुछ भी आता है, ज़रूर लिख कर आएँ, तभी नंबर आएंगे, वरना नंबर नहीं आएंगे। उसके बाद जो है आपको देख सकते हैं ये ओ, इसके बाद यहाँ से आप देख सकते हैं जो भी पत्र लिखना है वो देख सकते हैं, जो पाँच नंबर का ये पत्र आएगा। उसके बाद छोटे एम सी क्यू क्वेश्चन यहाँ से आप देख सकते हैं, आठ नंबर के क्वेश्चन है, एम सी क्या हुआ है, चार में से एक पर टिक करना है, ये तो आपको आते ही होंगे। उसके बाद यहाँ से देख सकते हैं एक पेपर जो क्वेश्चन है यहाँ से आया हुआ है, चार नंबर का ये। उसके बाद ये बा हुआ शिल्प सौंदर्य लिखना है, चार नंबर का ये है। जी हाँ, ये करके ज़रूर जाएं अपनी किताब में से, पढ़कर ज़रूर जाएं। और ये गोपियों के अनुसार राजा का धर्म क्या होता है, ये भी क्वेश्चन आया हुआ दो नंबर का ये है। उसके बाद अगली किताब है, उसमें से कविता जो भी है आठ नंबर के जो है प्रश्न आए हुए हैं, ये भी ऑप्शन टाइप है, आठ और आठ सोलह नंबर के एम सी क्या हो, हो गए हैं इस बार आपके। उसके बाद ये तीन नंबर का पैराग्राफ आया हुआ है जिसके उत्तर देने हैं आपको। ये दो नंबर का फिर क्वेश्चन आया है। इसके बाद चार नंबर का ये क्वेश्चन आया है। देख सकते हैं आप कैसे कुछ क्वेश्चन आ रहे हैं। इसी प्रकार ऐसा ही पैटर्न रहेगा, बस क्वेश्चन बदलेंगे लेकिन ऐसा ही पेपर आएगा। उसके बाद अगली किताब है, यहाँ से आप देख सकते हैं जो प्रश्न है पांच प्रश्न करने हैं, दो दो नंबर के, दस नंबर का ये हो गया। उसके बाद ये भी पांच प्रश्न करने हैं को यहाँ से, और दो दो नंबर के ये दस नंबर का ये हो गया। ऐसा पेपर बिल्कुल ऐसा ही पेपर आएगा आपका, प्रैक्टिस पेपर है। अगर आप जी हाँ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है उसकी जो पीडीएफ लेना चाहते हैं ना आप, तो व्हाट्सएप पर कांटेक्ट कर सकते हैं। मैंने नंबर पहले ही बता दिया, तीस रुपये है प्राइस है आपका, व्याकरण के साथ पीडीएफ है। अगर आप लेना चाहते हैं तो ले सकते हैं। साथ ही आप चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो लाइक और शेयर ज़रूर करें।